सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
नमस्कार दर्शक मित्रों, मैं धर्मेश जोशी आप सभी का स्वागत करता हूं Astroflix.com में। इस वीडियो में हम बात करेंगे गुरु के तुला राशि में गोचर की। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत अभी करिए। ज्योतिष दृष्टि से गुरु ताकतवर और सबसे उदार ग्रह माना जाता है। गुरु को उच्च कोटि का समझदार ग्रह भी कहा जाता है। गुरु, जिसे बृहस्पति भी कहते हैं, हर परिस्थिति को विशाल दृष्टि से देखने की क्षमता रखता है। गुरु की कृपा के बिना मानवीय जीवन में सकारात्मक एवं अच्छी चीजें घटित नहीं हो सकती। गुरु नकारात्मकता एवं बुरी चीजों को जीवन से बाहर फेंकता है। गुरु प्रत्येक राशि में पारागमन के लिए लगभग 13 महीने का समय लेता है। वर्तमान में गुरु कन्या राशि में है, जो 13 महीनों का पारागमन पूरा कर 12 सितंबर 2017 को तुला राशि में गोचर करेगा। तो आइए जानते हैं गुरु के गोचर का विभिन्न 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। चलिए बात करते हैं Mithun Rashi की। गुरु के तुला राशि में गोचर की अवधि में आप जिंदगी का मजा उठाना चाहेंगे और अपने क्रिएटिव साइड को खोजेंगे। ये आपके लिए और अधिक अवसर खोलेगा। इस अवधि में आप रोमांटिक मौकों का उपयोग करेंगे और अपने शौक को पूरा करेंगे। इस गोचर के दौरान अपने सपनों को पूरा करने के लिए आपके दिमाग में कई सारे नए आइडिया होंगे। इस चरण में प्यार और रोमांस आपकी ज़िंदगी में नई ताजगी के साथ प्रवेश कर सकते हैं। ये नए रिश्ते के रूप में हो सकता है या मौजूदा प्रेम संबंध में नई तीव्रता आ सकती है। इस गोचर के दौरान आप अपने बच्चों के साथ अच्छे समय का आनंद उठा सकते हैं, जो आपको खुशी देगा। वहीं ऐसे कपल जो अपने बच्चे की किलकारियाँ सुनने को बेताब है, उन्हें अच्छी खबर इस गोचर के दौरान मिल सकती है। गुरु के राशि परिवर्तन का ये चक्र जिंदगी और रिश्तों का मजा उठाने के लिए है। ये समय वैकेशन पर जाने के लिए बहुत अच्छा है। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको कोई भी प्रश्न है या कोई भी दुविधा है तो कमेंट करें या डायल करें 55181 अपने मोबाइल से या ऊपर दी गई लिंक पर क्लिक करें और हमारे ज्योतिषियों से बात करें। आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी लिंक पर क्लिक कर सकते हैं।